पहली बात तो ये है कि आप खुद को बांध ही क्यों रहे हैं और फिर खुद को उससे बाहर निकालने में समय भी लगा रहे हैं। फाइदा क्या है खुद को इस तरह से बांधने का और फिर वापस उसी को खोलने का? वैसे एक इनसान के रूप में क्योंकि बहुत एक शरीर की खास सीमाए होती है वो कुछ चीजें कर सकता है, कुछ चीजें नहीं कर सकता हो सकता है कि कभी-कभी आपको आराम की भी जरूरत पड़े लेकिन आपको ऐसा क्यूं लगता है कि ये रुकना है ये अगली गतिविदी के लिए देखरे का एक हिस्सा है ठीक है? तो ये तनाफ को कम करने का धंदा बहुत लोग फ्री हो चुका है और कोई शान्थ होने की चीजों से दूरी बनाने की और जो कुछ भी है इन सब की बाते कर रहा है पहली बात तो ये कि आप में इतना जहर है क्यों? और अब आप उस जहर को निकालना चाहते हैं आप गलत चीजे खा रहे हैं, आप गलत सोच रहे हैं आपकी भावनाई गलत हैं और आप जहर से भर जाते हैं और अब आप उस जहर को बाहर निकालना चाहते हैं आप खुद ही अपने उपर बेडियां लगाते हैं और फिर उन्हें खोलना चाहते हैं खुद को बांधना एक अपराद है और फिर खोलना अब इसे खोलने में जो समय और उर्जा लगती है और आप इसे खोलते कैसे हैं मुझे पता है लोग बंधन तोड़ने के लिए कौन-कौन सी तरकीबें अपना रहे हैं नहीं, आपको खुद को बांधने या खोलने की जरूरत नहीं है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपका उद्देश्य महत्वपूर्ण है अगर आपका उद्देश्य आपके सीने में धड़क रहा है तो कोई भी गतिविदी आपको बोजिल नहीं लगेगी गतिविदी कभी कश्च दैक लगेगी ही नहीं अब आपको काम करने में मज़ा आएगा क्योंकि अब ये बोज नहीं है अब हमेशा आप मौकों की तलाश में रहेंगे अब आप अराम करने के लिए मौका नहीं तलाशेंगे अब हमेशा चलते रहने के लिए आप अफसर ढूडेंगे और जब चलते रहने का उपियोग करता हूँ तो समझ लीजे कि आप जिन्दा है इसका मतलब है कि आप चल रहे हैं आप रुके हुए हैं आप जानते हैं इसका मतलब क्या होता है नहीं नहीं हम नहीं चाहते कि अभी हो तो जीवन चलते रहने का ही नाम है एक समय आएगा जब आपको जाना पड़ेगा उसके बाद आप फिर से नहीं चल सकते बस हो गया इसलिए जब ये चल रहा है तो रुकने और चलने के बारे में मत सोचिए बस चलिए चलिए और चलिए क्योंकि जीवन का उद्देश ये बस चलना ही है मैं आपको याद दिलाता हूँ आप सब आप मेंसे कई सोच रहे होंगे कि हमें कितना काम करना चाहिए या कितना नहीं करना चाहिए देखिए ये सवाल तब पैदा होते हैं जब आपके पास पूरा करने के लिए कोई उद्देश नहीं होता कोई ऐसा उद्देश जो आप से भी बड़ा हो अगर आपके दिल में ये नहीं है तब हमेशा ये गणे चलती रहेगी कि मुझे क्या करना चाहिए मुझे क्या नहीं करना चाहिए करनड में एक कहावत है जब भी कोई मरता है तो चार लोग को उसे उठा कर चलना पड़ता है उन में से तीन लोग सच में भार उठा रहे होंगे लेकिन एक व्यक्ति बस भार उठाने का दिखावा कर रहा होगा ठीक है वो असल में कंदा देही नहीं रहा है और वो सोचता है कि वो स्मार्ट है नहीं वो स्मार्ट नहीं है वो मूर्ख है वो जीवन के सारे उनभव से चूपता जा रहा है इसलिए यहां चलने और रुकने जैसी कोई चीज नहीं है आप बस चल रहे हैं जब आप ठक जाएंगे तो वैसे भी बैट जाएंगे और जैसे ही उर्जा आ जाती है तो आप फिर से चल पड़ेंगे ठीक है तो बंधन खोलने की इन सभी योजनाओं के लिए योजना मत बनाईए जब आप ठक जाते हैं आप गिर जाते हैं और जाक कर फिर वापिस आ जाते हैं जीवन इस तरह से होना चाहिए जीवन गिर जाते हैं